Hello guys, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं क्या एक Average Student uscpa को पास कर सकता है। देखिए, ये क्वेश्चन कई बार स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं कि सर हम वर्किंग प्रोफेशनल हैं, हाउस वाइफ्स हैं, हमारी स्टडी में हमें फाइव ईयर टेन ईयर का गैप हो चुका है, हमारा कोई एजुकेशनल बैकग्राउंड उतना स्ट्रांग नहीं है, थोड़ी इंग्लिश भी उतनी अच्छी नहीं है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं बच्चे। तो एक मिडिल क्लास Average Student जो एकेडमिकली एवरेज रहा है, वैसे लाइफ में हर पर्सन के पास कुछ स्पेशल स्किल होती है, लेकिन अगर हम पास्ट बैकग्राउंड को कंसीडर करते हुए बात करें, ऐसे क्वेश्चन कई बार स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं। तो आज आपके इन क्वेश्चन का आंसर मैं इस वीडियो के थ्रू देने जा रहा हूं। तो पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे कि एक Average Student कैसे uscpa को पास कर सकता है और कुछ रियल लाइफ एक्सपीरियंस को भी डिस्कस करेंगे। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आप ये पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल, जिससे कि आपको नॉलेज मिल सके, क्योंकि इस चैनल के थ्रू बहुत सारे कोर्सेज के रिस्पेक्ट में हम डिस्कशन करते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, let's get started. So guys, आज मैं आपके साथ में जो डिस्कशन करने वाला हूं वो बेसिकली सीपीए, सीएमए और प्रोफेशनल कोर्सेस एक एवरेज पर्सन जो वो उसकी नजर में, मेरी नजर में नहीं है, कैसे पास कर सकता है, और इसके लिए कुछ रियल लाइफ एग्जाम्पल मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूं। देखिए, ऐसे बहुत सारे इंटरव्यूज मेरे यूट्यूब चैनल पे डले हुए हैं, लेकिन कुछ लोगों को अभी मैंने हाईलाइट किया है। जैसे ये प्रभनीत हैं, इन्होंने अभी uscpa 16 जून को ये uscpa को पास किया है उन्होंने। ऋषभ हैं, ईश नारंग हैं, ये तीनों अभी सीपीए बने। उसके बाद जॉनी हैं, इन्होंने uscma, मानसी हैं, क्योंकि, क्योंकि इन सभी को मैंने अपनी पर्सनल मेंटोरशिप बैच में पढ़ाया है, तो मैं इनके बारे में जानता हूं। प्रभनीत दो तीन बार किसी दूसरे इंस्टीट्यूट से पढ़ के फेल हो चुके थे। मानसी सीए इंटर भी पास नहीं कर पा रही थी, फाउंडेशन केवल पास किया। ये जो हैं, अ, मिस्टर विशाल, ये किसी कंपनी में कैशियर हैं, इन्होंने इनरोल्ड एजेंट की एग्जाम को पास किया। और नेक्स्ट आप भी हो सकते हैं। तो मेरे पास रियल लाइफ एग्जाम्पल्स हैं, आप इन, इन स्टूडेंट्स के इंटरव्यूज को मेरे चैनल पे सुन सकते हैं, क्या इनकी स्ट्रेटजी रही थी। बट क्योंकि मैं इन स्टूडेंट को बहुत करीब से जानता हूं, इनके साथ में मेरा बहुत लंबा टेन्योर रहा है, ऑलमोस्ट वन एंड हाफ ईयर समथिंग सभी को लगा है, तो मैं आपको ये बताऊंगा कि इन्होंने ऐसा क्या किया जो अपने चैलेंजिंग बैकग्राउंड को कंपीट करके, जो कभी पास नहीं हो पा रहे थे, किसी को 10 साल स्टडी में गैप हो गया था, जो फुल टाइम वर्किंग प्रोफेशनल्स थे, समय नहीं मिल पा रहा था, तो भी इन्होंने सीपीए को पास किया, कुछ ने uscma को पास किया और आज एक सक्सेसफुल कॉर्पोरेट्स में जॉब कर रहे हैं। अगर मैं मानसी के बारे में बात करूं, अभी डच बैंक में इनका प्लेसमेंट हुआ है uscma करने के बाद एफपीएनए प्रोफाइल में। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। पैकेज, सैलरी, ये ग्रोथ आपको मिल सकती है, ये बिल्कुल रियलिस्टिक है, लेकिन आपकी अप्रोच क्या होनी चाहिए वो मैं आज आपके सामने डिस्कस करूंगा। तो मैं एक बात पे बहुत ज्यादा बिलीव करता हूं कि आपका पास्ट क्या है कभी भी ये आपका फ्यूचर डिसाइड नहीं करता। आप आज प्रेजेंट में कितना हार्डवर्क करने के लिए रेडी हैं, ये अल्टीमेटली डिसाइड करेगा कि आपका फ्यूचर क्या होगा। तो अब आप में से बहुत सारे लोगों का ये कंसर्न हो सकता है, सर हम तो बीकॉम में 50% थे, ये जो मैंने आपको एग्जांपल दी ये टॉपर नहीं रहे, ये ऑलरेडी किसी इंस्टीट्यूट में कई बार फेल हो गए, फिर मेरे पास ज्वाइन किया, मैंने इनके एक स्टडी प्लान बनाया, एक डिस्कशन किया कि कैसे हम लोग आगे बढ़ सकते। तो सबसे पहले आपको इस बैगेज को फेंकना पड़ेगा कि हम एक मिडिल क्लास पर्सन है, हमारी इंग्लिश अच्छी नहीं है, हम तो सर ग्रेजुएशन में कभी भी टॉपर नहीं रहे, तो भी क्या इन इंटरनेशनल कोर्सेज को पास कर सकते हैं? तो पास नहीं, आप आपके फ्यूचर को बनाने के लिए प्रेजेंट में कितना हार्डवर्क करने को रेडी हैं, ये मैटर करता है। और इन चीजों के लिए हम आपके साथ में हैं। तो सबसे पहले आपको रिजल्ट के ऊपर फोकस नहीं करना, एक करेक्ट प्रोसेस के ऊपर फोकस करना है। आपकी प्रोसेस अगर सही है, रिजल्ट जस्ट बाय प्रोडक्ट है। और वो प्रोसेस क्या होगी सर? सबसे पहले आपको एक मिशन पे चलना पड़ेगा। मिशन है अपनी जिंदगी में बड़े लेवल का चेंजेस, ट्रांसफॉर्मेशन। चेंज तो एक छोटा वर्ड होता है। चेंज मतलब अगर आप 50,000 सैलरी कमा रहे हैं, लेट से आप 80,000 पे पहुंच जाए, लाख रुपए पे पहुंच जाए, ये छोटा मोटा चेंज है। ट्रांसफॉर्मेशन नेक्स्ट लेवल कि आपकी पूरी लाइफ 360 टर्न अराउंड हो जाए, आपकी फैमिली मेंबर जो देखिए एक पर्सन अगर एक प्रोफेशनल डिग्री को अचीव करता है ना, उसकी आने वाली एंटायर जनरेशन को उसका बेनिफिट मिलता है। तो एक मिशन पे हमें चलना होगा कि सर हमें जो भी कोर्स आप कर रहे हैं, uscpa है, uscma है, ACCA है, CFA है, किसी भी कोर्स के बारे में मैं बात करूं, एक मिशन पे हमें चलना होगा, टाइम बाउंड बना करके इसको हम इस समय में अचीव करें। जब तक आप एक मिशन पर नहीं चलेंगे, आप कभी भी बड़े लेवल के इन प्रोफेशनल कोर्सेज को अचीव नहीं कर पाएंगे। अब कुछ प्रोसेस के बारे में मैं बात करूं तो मैंने यहां पर ये प्रोसेस जो बनाई है, वो मैं आपके साथ में डिस्कस कर रहा हूं एक एक करके। सबसे पहला जो मेरा एक कंसर्न है, हमारी इंस्टीट्यूट की यूएसपी है प्लान ए में जो मैंने लिखा Study Plan. जैसे ही आप सीपीए में, सीएमए में किसी कोर्स में इनरोल करते हैं, एक वन टू वन मीटिंग मैं आपके साथ में करता हूं, क्योंकि well begin is half done. अभी आज मेरी एक और मीटिंग है, उसको यूट्यूब पे भी मैं अपलोड करूंगा। मैंने सारे स्टूडेंट को एक साथ गेट टुगेदर किया है और उनके Study Plan को डिस्कस किया। तो पहले एक वन टू वन टॉक कि आपका एक सही Study Plan होना चाहिए, आपको कब एग्जाम देनी है, आपको एक हर क्वार्टर में सीपीए की एग्जाम देनी है, साल में कैसे आप आपकी स्टडी को प्लान करेंगे, पहले आपके साथ में बैठकर स्टडी अप्रोच को डिस्कस करना, एक प्रॉपर Study Plan बनाना। और Study Plan एक बार नहीं बनाते हम लोग कि एक बार बना दिया फिर आप रेगुलर मीटिंग्स, इसीलिए आपकी पूरी स्टडी के ऊपर मैं मॉनिटर करूंगा, रेगुलर स्टडी आपको करनी पड़ेगी। कितने ही ऑफिस से आप थके हों, हम डेली इसको एक टास्क के तौर पे लेंगे, भले आधा घंटा पढ़ें। वैसे मैं चाहूंगा कि आप एटलीस्ट टू आवर की स्टडी करें, लेकिन अगर आपको कभी टाइम नहीं मिल रहा है, एटलीस्ट आधा घंटा सुबह, आधा घंटा शाम को भी पढ़िए। ब्लैंक डे आपका नहीं जाना चाहिए, आपको रेगुलर स्टडी करना। और जो सी पॉइंट लिखा है ग्रीन में, वो है मेरे लिए सबसे important for the international students. International course के जो स्टूडेंट है वो बेसिक फंडामेंटल के कॉन्सेप्ट। देखिए, आप कोर्स करने जा रहे हैं फाइनेंस का, टैक्सेशन का, Auditing का, तो जब तक एक सही बेस आपका क्रिएट नहीं किया जाएगा, एक सही फाउंडेशन क्रिएट नहीं किया जाएगा, कभी भी आप, आप उस लेवल पे पहुंच ही नहीं पाएंगे, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट एडवांस लेवल के कॉन्सेप्ट। तो एक अच्छा बेस बनाना कंपलसरी होगा आपके लिए। इसीलिए बेसिक क्लासेस 40 टू 50 आवर की आप मेरी क्लासेस को चाहे आप लाइव में ले लीजिए, चाहे रिकॉर्डिंग्स में ले लीजिए। और mock test, regular mock test हम आपके कंडक्ट करते हैं। मॉक टेस्ट यूनिट वाइज, जैसे जैसे आपके यूनिट वाइज मॉक टेस्ट हो जाएंगे, पूरी एक परफॉर्मेंस को ऑब्जर्व करना और एक वैल्यूएबल फीडबैक देना कि अब हमें करेक्टिव मेजरमेंट क्या लेना है। हमारा एक कॉन्सेप्ट है प्लान डू चेक। हमने प्लानिंग बना ली, आपने उसको इंप्लीमेंट कर दिया, और अब इंप्लीमेंट करने के दौरान जो गलतियां हुई उसको चेक करना, उसको मॉनिटर करना, उसको मेजरमेंट मतलब करेक्टिव मेजरमेंट लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए होगा। और last but not the least, talk with your mentor. देखिए, education is not an a product for me. मैं ओपनली चैलेंज कर रहा हूं कि ये हमारे लिए प्रोडक्ट नहीं है, ये हमारे लिए भी करियर है, ये एक सर्विसेज, एक नोबल कॉज है। मैं ऐसा नहीं है कि आप इनरोल किए, आपका बहुत सारे इंस्टीट्यूट में एलएमएस इनरोल किए, एलएमएस को एक्टिवेट किया, और सीपीए जहां पर साढ़े तीन चार लाख का एक्सपेंडिचर आता है, वहां आप आपके मेंटोर से बात नहीं कर पा रहे हैं, टीचर से बात नहीं कर पा रहे हैं, आप उनके वीडियोस देखकर उनसे इंप्रेस होके कोचिंग को ज्वाइन करते हैं, लेकिन बाद में पता चलता है कि उन्होंने तो किसी जूनियर फैकल्टी को हायर किया हुआ है जिसको वो मंथली लाख रुपए पेमेंट करते हैं और वो दो सौ ढाई सौ बच्चों को फटाफट पढ़ा के, क्योंकि उनके लिए वो जॉब है। देखिए उनका करियर नहीं है, उनको मालूम है कि आज ये ऑर्गेनाइजेशन में तो किसी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में चले जाएंगे। तो जूनियर फैकल्टी अगर सीपीए पढ़ाने लगती है तो फिर वो कभी स्टूडेंट को जानती नहीं। इसीलिए हम जब आपको पढ़ाएंगे तो चारों सब्जेक्ट मैं ही आपको पढ़ाने वाला हूं, आपको डे वन से वो क्वालिटी मिलेगी। तो टॉक विथ योर मेंटोर हमारा एक सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है uscpa में कि आप रेगुलरली मुझसे बात कर सकते हैं, डाउट्स आपके हंड्रेड परसेंट रिजॉल्व होंगे, एक सही स्टडी प्लान, और फाइनल एग्जाम के पहले मैं डिसाइड करता हूं, मैं नहीं हम दोनों मिलकर, सिर्फ मेरे डिसीजन से नहीं, क्योंकि फीस पे करना है, कब आपको देना है, आपका एग्जाम शेड्यूल, लीव्स, हम मिलकर एक डिसाइड करेंगे किस डेट पे आपको एग्जाम देनी है, आपका एनटीएस हम मिलकर फाइल करते हैं। और अगर आपने इस प्रोसेस को फॉलो किया, uscpa आप बनेंगे। तो ये मेरी जो अप्रोच है, इसको आपने डे वन से क्या करना है, फॉलो करना। आप रिजल्ट देखिए, स्टूडेंट जो कि फेल हो रहे थे, जो परेशान चल रहे थे, वो हमसे मिलकर पास हो रहे हैं। आने वाले समय में भी पांच छह ऐसे स्टूडेंट्स जो कि अदर इंस्टीट्यूट से ज्वाइन करके वहां फेल हो गए थे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका वो भी डाल देंगे, तो उनको आपको आइडिया लग जाए कि किस तरीके की हम एक पर्सनल मेंटोरशिप आपको प्रोवाइड करने जा रहे हैं। उसके बाद फाइनल एग्जाम जब भी मैं आपका लूंगा, जब हम फाइनल एग्जाम के बारे में बात करते हैं तो sixty five thousand is the cost of one paper. uscma में फोर सिक्सटी डॉलर है, यहां पे आपका सिक्सटी फाइव थाउजेंड, मतलब इतना ह्यूज अमाउंट आपका अगर लगा हो और आपको ये नहीं पता हो कि आप पास हो सकते हैं कि नहीं, इसीलिए एक फुल मॉक, एक नहीं तीन मॉक, तीन मॉक मैं ऑर्गेनाइज कराऊंगा। हर तीन मॉक्स में अगर आपने सेवेंटी फाइव के ऊपर स्कोर किया, देन ओनली मैं आपको ग्रीन सिग्नल दूंगा। अभी मैंने पांच बच्चों को ग्रीन सिग्नल दिया हुआ है। मोस्ट प्रोबेबली अक्टूबर में सीएमए में दस बच्चे और uscpa में भी सात से आठ बच्चों को ग्रीन सिग्नल मिल गया है कि अब आप अगले दो तीन महीने में अपनी एग्जाम दे दीजिए और वो पास होंगे और उनके इंटरव्यू और उनके मैं रिजल्ट शेयर करूं। तो इतना कॉन्फिडेंट हम क्यों हैं? बिकॉज ऑफ द प्रोसेस। एक बार महेंद्र सिंह धोनी का एक इंटरव्यू मैंने सुना था कि आपको केवल प्रोसेस के ऊपर फोकस करना है, result is just a by product, क्योंकि रिजल्ट आपके ऊपर प्रे-, प्रेशर क्रिएट करता है और उस प्रेशर से होने वाला कुछ नहीं है। तो आप प्रोसेस के ऊपर फोकस कीजिए। सीपीए, सीएमए, ईए, कोई भी इंटरनेशनल कोर्सेज हो, आप पास करेंगे। और जाते जाते एक बात कहूं, एक मिडिल क्लास स्टूडेंट, एक एवरेज स्टूडेंट अगर हार्डवर्क करने के लिए रेडी है हार्डवर्क करने के लिए रेडी हैं, तो सीए शम्मी सलूजा का personal commitment out of the way जाके हम आपको टीच करेंगे, पर्सनल गाइडेंस करेंगे, क्योंकि आप अकेले सीपीए या सीएमए नहीं बनने वाले, आपकी पूरी जनरेशन एजुकेटेड हो जाएगी और इससे बड़ा नोबल कॉज नहीं हो सकता। इसीलिए ऐसे स्टूडेंट जो स्ट्रगल कर रहे हैं उनको हम अपलिफ्ट करने में बिलीव करते हैं और मेरा commitment, follow my strategy, give me your 1 year. एक साल अगर आपने मुझे अपना दे दिया ना, बिलीव मी, हार्डवर्क करने के लिए आप रेडी रहिए, 100% आपका रिजल्ट रहेगा। इस पॉजिटिव नोट के साथ में आज के इस वीडियो को मैं एंड करता हूं। सो होप सो आपको वीडियो पसंद आया होगा। If you really like the video, please like and subscribe the channel. Thank you for watching this video.